हेलो दोस्तों, मेरे चैनल SUKHSAMRIDHIUPAY में आपका हार्दिक स्वागत है। यहाँ मैं आंवले के पेड़ की किस तरह से आपको पूजा करनी चाहिए वो यहाँ दिखा रही हूँ, जिससे हमें विशेष लाभ की प्राप्ति होती है। कहते हैं कि आंवले के पेड़ में भगवान विष्णु का वास होता है और सबसे ज़्यादा प्रिय भगवान विष्णु का पौधा होता है ये। तो इसे जरूर अच्छी तरह से पूजा करनी चाहिए आपको और इसे सींचना चाहिए। कार्तिक का मास जैसे चल रहा है, इसमें आंवला नवमी का विशेष महत्व है दोस्तों। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह से आपको पूजा करनी चाहिए। तो आपको देख लीजिए पूजन सामग्री पहले तो क्या क्या है। एक दिया लेके जाना है आपको, जो भी फल चढ़ाएं आप वो लेके जाएं, जल का लोटा लेके जाएं और थोड़ा सा कच्चा दूध भी आपको लेके जाना है। कच्चा दूध चढ़ाने का विशेष महत्व होता है दोस्तों। और या फिर आपका लोटा भी, जल के लोटे में दूध भी डाल सकते हैं दोस्तों। यहाँ मैंने जल चढ़ा दिया है। तो आपको पहले मैं पूजन सामग्री बता देती हूँ कि क्या क्या आपको लेके जाना है आंवले की पूजा करने के लिए। यहाँ मेरे पास चंदन है, थोड़े से पुष्प हैं, थोड़ी सी मिठाई वगैरह जो भी आप चढ़ाना चाहें, खील खिलौने हैं मेरे पास और फ्रूट हैं। तो यही चीज़ें लगती हैं आंवला नवमी की पूजा करने के लिए, आंवले भगवान की। तो यहाँ मैं चंदन का प्रयोग कर रही हूँ, आप रोली का भी कर सकते हैं। तो चंदन से पहले मैं यहाँ सतिया बनाऊंगी, इसके बाद आप बिंदी लगा सकती हैं। तो सतिया बनाना बहुत ही शुभ होता है। तो यहाँ सबसे पहले मैंने सतिया बनाया है। इसके अलावा मैं सारी जानकारी आपको दूंगी स्टेप बाय स्टेप, कैसे कैसे आपको पूजा करनी है और क्या करना है दोस्तों। आपको जो भी आप सामग्री लेके जाएं उसे पहले से ही लेके तैयार कर लीजिए, क्योंकि भूल हो जाती है कभी कभी कि हम सामग्री भूल जाते हैं। कच्चा दूध का विशेष महत्व है, कच्चा दूध जरूर चढ़ाइएगा। और आपको क्या करना है, इस तरह से खील बतासे जो है वो इस तरह से चढ़ा देने हैं। और जो गौ माता की गोपाष्टमी की मैंने सारी video डाली है कि किस किस तरह से पूजा करनी है, गौ माता को क्या खिलाना है जिससे विशेष फल की प्राप्ति होगी, कार्तिक स्नान का 5 दिन का महत्व क्या है, हर चीज़ की मेरे चैनल पे video है, ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ मैंने पुष्प वगैरह चढ़ा दिए हैं और मैं अब कलावे से परिक्रमा करूँगी। यहाँ मैंने मिठाई का भोग लगा दिया है। इसी तरह से आपको भी जो भी आपके घर में अवेलेबल हो उसी का लगा सकते हैं। और यहाँ मैंने फल चढ़ा दिए हैं। तो इस तरह से आपको पूरी पूजा करनी है। अब जो मैंने बताती हूँ दोस्तों कि दिया कभी भी ऐसे ही नहीं रखा जाता। मैं हर video में आपको बताती हूँ, दिया कभी भी आपको डायरेक्ट ज़मीन पर नहीं रखना चाहिए, हमेशा उसे सिंहासन देना चाहिए, चाहे वो आप घर में हो चाहे आप बाहर हो। तो यहाँ मेरे पास सिंहासन देने के लिए पुष्प हैं, या तो मैं पुष्प से दे सकती हूँ या फिर मेरे पास कील है। तो इन दोनों चीज़ों में से मैं किसी को भी किसी पे का भी आसन दे सकती हूँ। सतिये को पहले मैंने सतिया बना लिया है, दिए को मतलब। तो दिया मैंने खील के ऊपर स्थापित कर दिया है। मैंने खाली दिया नहीं रखा है, ना ही उसमें रखना चाहिए। अगर आपकी विशेष कामना है तो आप दिए के अंदर थोड़े से सतनाज या चावल या गेहूं के दाने भी डाल सकते हैं, इसका भी विशेष महत्व होता है दोस्तों। और इस तरह से दिए को भी पूजना चाहिए। जब आप आंवले की पूजा कर रहे हैं तो दीपक की भी जरूर करनी चाहिए। तो यहाँ पर दिए की पूजा, कार्तिक मास में दिए की पूजा का विशेष महत्व होता है दोस्तों। इस तरह से मैंने दीपक की भी पूजा कर ली है। अब मैं कलावे से जो कलावा बांधना है वो उसका आप तरीका समझ लीजिए कि किस तरह से बांधना है। इस तरह से आप एक कलावा ले लीजिए और इस तरह से हाथ से पकड़कर आपको रखना है और फिर आपको इसकी परिक्रमा करनी है। इस तरह से परिक्रमा करते हुए आपको ये कलावा लपेटना है। ये कलावा आपको कम से कम 7 बार लपेटना है, ज़्यादा से ज़्यादा 14 बार लपेट सकते हैं आप। तो यहाँ मैं 7 बार कलावा लपेटूंगी। इस तरह से ही आपको 7 बार ये कलावा लपेटना है। और जो भी अपनी मनोकामना हो, जो भी आपकी कोई परेशानी हो, ज़रूर बताइएगा। जो आंवले का वृक्ष है उसमें भगवान विष्णु का वास होता है और इस समय भगवान विष्णु आंवले के वृक्ष में निवास कर रहे होते हैं। तो आप भगवान को ज़रूर बताइएगा। अगर बड़ा वृक्ष आपको मिल जाता है आंवले का तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि दोस्तों बड़े वृक्ष के नीचे भोजन करना आंवला नवमी के दिन का विशेष महत्व होता है और बड़े ही वृक्ष के नीचे पूजा करने का भी, उसकी छत्र छाया में पूजा करने का भी विशेष महत्व होता है। तो इस तरह से मैं परिक्रमा कर लूँगी। मैंने यहाँ पर 7 परिक्रमा ही करी है अभी कलावे बांधने के बाद। इसके बाद मैं अलग से परिक्रमा करूँगी। वो आपको क्या करना है दोस्तों, खील रखनी है थोड़ी सी हाथों में, थोड़ी सी हाथों में खील रख लीजिए और एक एक दो दो दाने आप डालती जाइए और परिक्रमा करती जाइए। जितनी भी आप परिक्रमा कर रहे हो उतने दाने आप गिनकर हाथ में रख लीजिए। उसके बाद परिक्रमा इस तरह से आपको लपेटना है तोड़ के। इस तरह से मैं उसी के अंदर ही इलझा दूंगी, मैं कोई गांठ नहीं लगाऊंगी इसमें, इसके अंदर ही ऐसे करके इलझा दूंगी। तो इस तरह से आपको आशीर्वाद लेना है और इस तरह से आपको पैर भी दाबने हैं इनके, जैसे चरण छूते हैं बड़ों के, इस तरह से ही आपको इनके भी चरण छूने चाहिए। इस तरह से दाब दाब के आपको, जैसे आप बुजुर्गों के दाबते होंगे, इस तरह से ही आपको इस तरह से दाबने चाहिए। तो इस तरह से दाबने का विशेष महत्व होता है दोस्तों। तो इसके अलावा आप गले जरूर मिलिए, जैसे आप मम्मी से गले मिलती हैं, अपने भाभी भैयाओं से, जिससे भी गले मिलती हैं, तो इस तरह से आपको गले भी जरूर मिलना चाहिए। इसका भी विशेष महत्व होता है दोस्तों। इस तरह से आपको कम से कम 5 बार जरूर गले मिलना चाहिए और भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए कि भगवान हमारे घर में हमेशा सुख समृद्धि हो, हमारे घर में परेशानी सारी समाप्त हो जाए और हमारे घर में माँ लक्ष्मी का वास सदैव बना रहे। इस आज से आपको इस तरह से परिक्रमा आगे की जो रह गई है आपकी परिक्रमा कर सकते हैं। 7 परिक्रमा मैंने तब करी थी और बाकी जो मुझे 11 या वैसे तो 108 परिक्रमा का विशेष महत्व होता है। यदि आप नहीं कर पाते हैं 108 परिक्रमा तो आप दोस्तों 108 नहीं कर पाते हैं तो 11 भी कर सकते हैं। 11 या 21 या 51 जो भी आप से अच्छी तरह से हो जाए वो भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ मैं 11 ही परिक्रमा कर रही हूँ और इसके बाद 11 परिक्रमा करने के बाद मैं चरण छू के आशीर्वाद लूँगी। बस यही था कि इस तरह से ही पूजा होती है और अपने मन में हमेशा भगवान विष्णु का स्मरण करते हुए, मतलब पूरा दिन आपको क्या करना है, भगवान विष्णु का जाप करना है। अगर व्रत रख सकते हैं तो बहुत ही उचित दिन है व्रत रखने के लिए भी। ये जो 5 दिन होते हैं इसमें व्रत रखने का विशेष महत्व होता है दोस्तों। अगर आप व्रत रख सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं रख सकते हैं तो कोई वो नहीं है, लेकिन आपको इस तरह से पूजा जरूर करनी चाहिए। और जो पूजा करते हैं, जो अष्टमी पर, नवमी अष्टमी पर करते हैं, गोपाष्टमी पर, आंवला नवमी पर करते हैं, एकादशी पर करते हैं, तो उनके सारे दुख दूर हो जाते हैं, उनके घर में कभी भी कलेश नहीं रहता है। दोस्तों video कैसी लगी जरूर बताइएगा, अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा जिससे आगे video मिलती रहे। और कमेंट में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखिएगा श्रद्धा भाव से। जय माँ लक्ष्मी। दोस्तों आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बने रहे, माँ लक्ष्मी का वास सदैव बना रहे। इस तरह से दोस्तों पेड़ होना चाहिए जिसकी छत्र छाया में आप पूजा कर सकें। video कैसी लगी जरूर बताइएगा, अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा जिससे आगे video मिलती रहे।
माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। जय माँ लक्ष्मी दोस्तों।